पंचायत चुनाव के आज पांचवें चरण का मतदान शुरू। सुबह से ही बूथों पर मतदाताओं की लंबी भीड़, महिलाएं भी काफ़ी संख्या में उपस्थित। और इधर बिहार के शिक्षकों को दीपावली से पहले वेतन देने की तैयारी और शिक्षक अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र जांच के बाद मिलेगा नियुक्ति पत्र। आज फिर पाकिस्तान को परास्त करने का है मौका। अस्पतालों में ओडीपी अब शाम चार बजे तक। बारहवीं की बाईस और दसवीं की परीक्षा उनतीस नवंबर से होगी। बिहार में अट्ठाईस अक्टूबर व सात नवंबर को विशेष अभियान। राजद प्रमुख तीन साल बाद आज पहुंचेंगे पटना। महंगाई की मार से कहीं फीकी न पड़ जाए बर्तन बाजार की चमक। और आपको बता दें कि बिहार में काफ़ी कुछ अलग दिख रहा है, जैसे टीकाकरण में आगे। इधर राज्य की पंचायतों को में लगेगी किसान चौपाल। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने रबी महाअभियान का किया शुभारंभ है। बारह दशमलव छः जीरो लाख किसानों को दिया जाएगा प्रशिक्षण। बांग्लादेश में हिंसा के विरोध में डेढ़ सौ मुल्कों में प्रदर्शन। कश्मीर के हालात की शाह ने की समीक्षा। सऊदी में 2060 तक शून्य उत्सर्जन। अभिनेता महमूद की बहन मुमताज नहीं रही। कृषि नीति पर पुनर्विचार करे केंद्र, वरुण गांधी। नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी, Magadh Samvaad आप देख रहे हैं। Magadh Samvaad के खास कार्यक्रम बिहार समाचार में, यानी कि इस कार्यक्रम में सुबह सवेरे में हम लेते हैं खबरों को अखबारों के पन्नों से। अखबारों में क्या छपा है और क्या है आपके लिए काम की खबरें, तमाम खबरों को हम आपको बताते हैं। खबरों की सिलसिला शुरू करने से पहले आपसे आग्रह है कि अगर हमारी इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कर ले, यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करेंगे। वीडियो के नीचे Magadh Samvaad लिखा हुआ और उसके बगल में सब्सक्राइब बटन रहता है, उसको टच जरूर कर दें, जिससे आप मेरे चैनल को, अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने से हमारी सदस्यता संख्या बढ़ जाती है। चलिए हम खबरों की सिलसिला शुरू करते हैं। आज चौबीस अक्टूबर है और चौबीस अक्टूबर को पांचवें चरण का मतदान जारी है। जहां जहां मतदान होना है वहां सुबह से ही बूथों पर लंबी कतार मतदाताओं की लगी है। पुरुष ही नहीं महिलाएं भी आगे हैं। काफ़ी उत्साह देखने के लिए मिल रहा है। पदाधिकारियों की गाड़ियां दौड़ रही है। निष्पक्ष चुनाव कराने को लेकर राज्य निर्वाचन आयोग का सख्त निर्देश है। सुबह से ही कहीं ईवीएम खराब होने का तो कहीं बायोमेट्रिक फेल होने का भी सूचना प्राप्त हुई है, लेकिन इसको सुधार करने की कोशिश जारी है और समयानुसार बहुत बहुत जगह समय के अनुसार मतदान का कार्यक्रम शुरू किया गया। कहीं-कहीं लेट से ही ईवीएम खराब होने के कारण मतदान की शुरुआत की गई, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा खासा निष्पक्ष चुनाव होने की खबरें प्राप्त हो रही है। सुबह से ही महिलाओं की लंबी लाइन, युवाओं की लंबी लाइन लगी हुई है। और इधर चौथे चरण के मतगणना का कार्य खत्म हो गया है। कहीं किसी को खुशी मिला तो कहीं किसी को गम भी मिला। अब अगले चरण, छठे चरण के भी चुनाव को लेकर सारे कार्य को अंतिम रूप दिए जा रहे हैं और अन्य चरणों में मतदान की नामांकन की प्रक्रिया की शुरुआत 23 अक्टूबर से ही शुरू हो चुकी है। तो इस तरह से बिहार में पंचायत चुनाव की सरगर्मी है, तो दूसरी ओर बिहार में उपचुनाव को लेकर भी काफ़ी सरगर्मी तेज हो गई है। आपको बता दें कि उपचुनाव में कांग्रेस को साथ देने के लिए पप्पू यादव आगे बढ़े हैं। इधर हम आपको बता दें कि राजद प्रमुख तीन साल बाद आज पटना पहुंचेंगे। तबीयत है ठीक है। विधायक विधानसभा उपचुनाव में प्रचार के लिए जाने पर अब भी संशय बरकरार है। जैसा कि हम आपको बता दें कि बिहार में उपचुनाव हो रहे हैं दो जगहों पर, उन दो जगहों पर लालू प्रसाद यादव प्रचार के लिए जाएंगे या नहीं जाएंगे, इसको लेकर अभी भी संशय बरकरार है। अट्ठाईस व सत, पच्चीस व सत्ताईस को कुशेश्वर स्थान व तारापुर में लगा है कार्यक्रम। तो इस प्रकार से लालू प्रसाद यादव को पटना में आने से कई लोग राजद कार्यकर्ताओं में काफ़ी उत्साह देखने के लिए मिल रहे हैं। और इधर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने स्वास्थ्य विभाग के कार्यों की समीक्षा की, अधिकारियों को कई अहम निर्देश भी जारी किए। सूबे में 28 अक्टूबर और 7 नवंबर को विशेष अभियान चलाने का भी निर्देश दिया गया है। बचाव के लिए घर घर सर्वे के दौरान चिन्हित लोगों का चिन्हित लोग कराएंगे टीकाकरण। टीका ले लिए हैं तो उसका प्रमाण पत्र साथ रखें। छः करोड़ बयालीस लाख कोरोना टीका दिया जा चुका है अब तक है।
पर्व को लेकर पूरी तरह से अलर्ट रहने की भी निर्देश जारी किए गए हैं। बाहर से आने वाले को कोरोना जांच कराने की बातें की गई है। महंगाई की मार चरम पर है। महंगाई की मार से कहीं फीकी न पड़ जाए बर्तन बाजार की चमक। जैसा कि आप जानते हैं कि दीपावली पर्व में धनतेरस के दिन बर्तन आदि अन्य चीज़ों की खरीदारी होती है, तो लोगों को यह भी भय व्याप्त है कि कहीं महंगाई का असर बर्तन बाजार पर भी न पड़ जाए, खरीदारों की संख्या कम न हो जाए। एक साल में दवा सत्तर तो बर्तन पचास फीसदी तक महंगा हो गई है। महंगाई की मार से लोग अस्त हैं। आपको बता दें कि दवाओं की लगातार बढ़ रही कीमत मरीजों और उनके परिजनों पर भारी पड़ रही है। पिछले एक साल में दवाओं की कीमत में 10 से 70 प्रतिशत बढ़ोतरी हुई है। इससे मरीजों के परिवारों पर प्रतिमाह एक हज़ार रुपये तक का अतिरिक्त बोझ पड़ रहा है। निश्चित तौर पर दवा का महंगाई बढ़ने से, दवा महंगा होने से अन्य चीज़ें प्रभावित भी होती है और हो भी रही है। इस पर भी सरकार को ध्यान देने की ज़रूरत है। क्यों बढ़े इतने दाम? दवा दुकानदार कहते हैं कि कई दवाओं को कीमतों की अनुसूची में बाहर कर दिया गया, इस कारण दाम बढ़ गए। कई कारणों से भी दवा महंगा हुए हैं। और इधर हम आपको बता दें कि T twenty Dubai international stadium में भारत और पाकिस्तान की टीम के बीच आज होगा महामुकाबला। आज फिर पाकिस्तान को परास्त करने का है मौका। काफ़ी रोमांचक मैच भारत और पाकिस्तान के बीच होता है। तो देखना यह होगा कि भारत क्या पाकिस्तान को परास्त कर पाता है या फिर कुछ और होता है। तीस हजार दर्शक भी इस महामुकाबले का मजा लेने के लिए मौजूद रहेंगे दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में। भारत का वार्म अप मैच में शानदार प्रदर्शन, इसने रहना होगा सावधान। कई लोगों को सावधान रहने की भी ज़रूरत है। इधर आपको हम बता दें कि अस्पतालों में अस्पतालों में व्यवस्था सुदृढ़ करने को लेकर ओडीपी अब शाम चार बजे तक है। यानी कि स्वास्थ्य मंत्री का यह बड़ा बयान आया कि ई संजीवनी के तहत ओडी ओपीडी की कार्यवर्दी भी विस्तार किया गया है। राज्य भर में मरीजों को मिलेगी चिकित्सकीय सलाह भी मिलेगा। और इधर विद्यार्थियों के लिए, सीबीएसई विद्यार्थियों के लिए एक बड़ी खबर निकलकर सामने आई है कि बारहवीं की बाईस और दसवीं की परीक्षा उनतीस नवंबर से होगी। संशोधित शेड्यूल जारी कर दिया गया है। सेमेस्टर एक का संशोधित शेड्यूल जारी किया गया है। परीक्षा ऑफलाइन मोड में ली जाएगी। इधर करवा चौथ आज है। तमाम माता बंधुओं माताओं से हार्दिक बधाई, माताओं को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। तमाम महिलाओं को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं Magadh Samvaad की पूरी टीम की ओर से। तो चलिए अगली खबर जो है वह निकलकर सामने आई है पंचायत को लेकर। बिहार के मुख्यमंत्री पंचायतों पर इन दिनों काफ़ी रहम बरसा रहे हैं, काफ़ी ध्यान दे रहे हैं। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने रबी महाअभियान का किया शुभारंभ। बारह दशमलव छः जीरो लाख किसानों को दिया जाएगा प्रशिक्षण। राज्य की पंचायतों में लगेगी किसान चौपाल। आपको बता दें कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गांव में जाने वाले कृषि रथों को शनिवार से रवाना किया। साथ ही सभी पंचायत में किसान चौपाल की शुरुआत की। इसी के साथ राज्य में रबी महाअभियान 2021-22 की शुरुआत हो गई है। इस क्रम में उन्होंने रबी महाअभियान प्रचार रथों को सभी जिलों के लिए हरी झंडी दिखाकर रवाना कर दिया है। 25 से 9 नवंबर तक लगेगा यह चौपाल। कृषि वैज्ञानिक किसानों के सवालों का देंगे जवाब। इधर बांग्लादेश में हिंसा के विरोध में डेढ़ सौ मुल्कों में प्रदर्शन, सख्त कार्रवाई की मांग। और इधर कश्मीर के हालात की शाह ने की समीक्षा और घाटी में सुरक्षा बलों की अतिरिक्त तैनाती हुई है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जम्मू कश्मीर के तीन दिवसीय दौरे पर शनिवार को श्रीनगर पहुंचे। जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 हटने के बाद केंद्र शासित प्रदेश की यह उनकी पहली यात्रा है। यहां पहुंचने के बाद वह सीधे इस साल आतंकवादियों के हमले में शहीद एक पुलिस अधिकारी के परिजनों से मिलने पहुंचे। बाद में उन्होंने घाटी में सुरक्षा स्थिति की समीक्षा बैठक की अध्यक्षता की। नौगाम में वापसी के बाद शाह ने सुरक्षा स्थिति की समीक्षा की। इस दौरान उन्होंने विशेष रूप से आम नागरिक को ज़्यादातर गैर स्थानीय मजदूरों और अल्पसंख्यकों को निशाना बनाकर की गई हत्याओं के बाद कश्मीर घाटी में आतंकवाद का मुकाबला करने के लिए उठाए गए कदमों की भी समीक्षा की। इधर जर्जर इमारतों में काम कर रहे हैं कोर्ट। भारत के प्रधान न्यायाधीश जो द्वारा जो है कहा गया है कि जर्जर इमारतों में कोर्ट में कई लोग काम कर रहे हैं। सऊद में, सऊदी में 2060 तक शून्य उत्सर्जन है। अभिनेता महमूद की बहन मुमताज नहीं रही। कृषि नीति पर पुनर्विचार करे केंद्र, वरुण गांधी की यह मांग है। यह कहना है कि कृषि कानूनों पर एक बार फिर से विचार करने की ज़रूरत है। और इधर हम आपको बता दें कि शिक्षकों के द्वारा हमेशा समय पर वेतन दिए जाने को लेकर मांग किया जाता रहा है। दशहरा से पहले कुछ को वेतन मिला, कुछ को निराशा ही हाथ लगी। एक बार फिर से बिहार सरकार शिक्षा विभाग तैयारी कर चुकी है कि दीपावली से पहले शिक्षकों को वेतन मिल जाएगा, उसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। लेकिन देखना यह होगा कि क्या दीपावली से पहले शिक्षकों को वेतन मिल पाता है या नहीं मिल पाता है। शिक्षकों का मानना है कि सरकार केवल घोषणा करती है, हमें समय पर वेतन का लाभ नहीं मिल पाता है। इधर शिक्षक अभ्यर्थी, नियोजित शिक्षक अभ्यर्थी जो है नियोजन जिनका हुआ है, तो कोई भी अगर नियोजन हुआ है या नियोजन होना है तो उन तमाम अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खबर निकलकर सामने आई है। शिक्षक अभ्यर्थियों के पहले प्रमाण पत्रों की जांच होगी, शैक्षणिक पर शैक्षणिक प्रमाण पत्रों की जांच होगी, उसके बाद ही नियुक्ति पत्र देने की तैयारी बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा की जा रही है। इधर हम आपको बता दें कि दो करोड़ से अधिक विद्यार्थियों संग माइंड वार्स में हासिल किए गए बारह लाख सब्सक्राइबर। स्कूली विद्यार्थियों के लिए बने भारत के सबसे बड़े नॉलेज प्लेटफॉर्म माइंड वार्स ने हाल ही में देश में दो करोड़ से अधिक विद्यार्थियों के संग बारह लाख सब्सक्राइबों का एक और बड़ा पड़ाव पार कर लिया है। तो इस तरह से देखने वालों पर ही ये जिम्मेवारी होती है कि हमारी सदस्यता संख्या क्या है। तो Magadh Samvaad देखने वाले तमाम व्यूवर्स से भी कहना चाहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर एक अलग मुकाम Magadh Samvaad को देने का भी काम करें। इधर नाटक के माध्यम से विरासतों की शिक्षा देता है अस्थि कलश, यानी कि नाटक की परियोजना। पिता का नाम सनी देओल, माता प्रियंका चोपड़ा। बारहवीं की उत्तर पुस्तिका में उत्तर पढ़कर लोग दंग, नॉलेज कराएगी जांच, यानी कि नॉलेज जो उसका है तो कॉलेज जांच कराएगी। आखिर क्या है यह मामला? बेतिया के स्थानीय राम लखन सिंह यादव कॉलेज में चल रही बारहवीं की परीक्षा में छात्रों द्वारा अजीबोगरीब उत्तर लिखने का मामला सोशल मीडिया में वायरल है। उत्तर पुस्तिका की फोटो के साथ वायरल कॉपी में प्रश्नों के उल जुलूल उत्तर लिखे गए हैं। एक छात्र ने तो उत्तर पुस्तिका में अपनी मां का नाम प्रियंका चोपड़ा, पिता का नाम सनी देओल लिख दिया है। वहीं एक छात्र ने कॉपी में बेवफाई की बातें लिखी है। हद तो यह है कि रामलखन सिंह यादव महाविद्यालय के नाम के साथ छपी इन वायरल उत्तर पुस्तिका में एक पर किसी शिवशंकर कुमार पिता सनी देओल, माता प्रियंका चोपड़ा का नाम लिखा है। उत्तर पुस्तिका का परीक्षा का सवालों का उलूल जुलूल जवाब लिखा गया। एक उत्तर उत्तर अकबर के द्वारा जजिया कर हटाने के कारण पूछे गए संबंधित सवाल पे इसके विभिन्न जवान परीक्षार्थियों ने लिखा है। रजिया से प्यार के कारण अकबर ने जाजिया कर हटा दिया। उत्तर पुस्तिका में कई तरह के इस तरह से सवाल आए हैं जो इस समय सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हैं। और इधर जांच में अनुपस्थित पाए गए छह शिक्षक को निलंबित भी कर दिया गया है। तो खबरों में आज बस इतना ही। मौसम काफ़ी चेंज हो रहा है और निश्चित तौर पर एक सप्ताह के अंदर में अच्छा खासा ठंड का आने का आसार है, ठंड गिरने का आसार है। तो तमाम चीज़ों पर कोरोना भी, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि कोरोना भी गया नहीं है, उससे सतर्क रहने की आवश्यकता है, हमें जागरूक होकर रहने की आवश्यकता है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।